कि गुडिमनी सभी को जैसा कि हमने कहा था कि आज से स्टार्ट करेंगे हम यूपी पुलीस में उत्तरप्रदेश पुलीस जो भरती है उसका एक्जाम उस एक्जाम के चर्चा करेंगे इसमें से कुछ लोगों का कमेंट था आज हैपी बड़े सर तो धन्यवाद जिन्नों ने पुलीस किया है और आज मुझे एक वीडियों बनाना था अंबेटकर साथ क्योंकि आज उनका इस तरीके से महापरी निर्वार दिवस है या पुन्य तीथी कहा जाता जिसे शादी समरोनुष छपन के दिन भारत मा का एक ऐसा पुत्र जो की इस देश को समानता सोतंत्रता और बंधुत्यों की भासा सिखा कर इस संसार से क्या हो गए बीदा हो गए तो आज इन पर बनाना था लेकिन किसी कारण वस्त नहीं बना पाया तो अब सुचाए कि इसको वीडियों अब इसको में ताल लाओ और आज हम बात करते हैं यूपी पुलीस जैसा कि देखें कि हम मारे साथ मिलकर काम करेंगे और जरुवत पड़ेगी टीचर तो आएंगे लेकिन तो पड़ियों एक सराओर आगे हैं तो जड़ुबट पड़ेगी तो टीचर लगाएंगे इस पर और कम्प्लीट होगा और बीजनिंग को भी टीचर आएंगे हिंदी लिजनिंग सब कर आ कि आपके बात करेंगी कि अभी जो इलेक्शन आने वाला तो उसमें देखानी होगी नहीं कि देखेंगे वाइए इतनी भरती निकाली है तो मुझे उम्मीद है कि भरती आने वाली और यूपी पुलिस में कितनी भरती आने वाली है वेकेंसी लगबग 25500 के आज पास बेकेंस हम तयारी करेंगे तो देखना जो लोग क्योंकि मैं सफल ब्यक्ति हूं मैं बहुत लाहर वीपल हुआ हूं material में तो मुझे पता है कि किस प्रकार से मिल्ड़ किस तरीके से वैगती वीफल होते हैं तो सफलता क्या और कोई विकति विफल का मौत है वह सकता है वहथ बीफल हुआ जैसे कि मैं तो बहुत बार बीफल हूँ तो मुझे इसका बहुत अच्छे से इसका एसास है कि कोई विप्ति क्यों भीफल होता है तो देखें जब दुनिया सो रही हो किसी तैयारी करने के लिए दुनिया सो रही हो और ऐसे समय में अगर आप उठकर मेहनत करते हैं तो समय लिए कि आप अपने टार्गेट के और बहुत आगे तेजी बढ़ रहे हैं अभी पुलिस के लिए जो पुलिस के तयारी आने भरती आने वाली है अभी दुनिया इसके लिए सांत है उत्तर परदेश के सभी छात्र क्या है सांत है ऐसे समय में अगर आप टाइम स से जागने के साथ सब पैयारी शुरू कर देते हैं तो निश्चीत मानिये मेरा बात मानिये कि आप बिल्कुल सफल होंगे तो भी जो भरती आ रही है 25500 मैं उस पर बात करा हूं पुलिस भरती इसमें होगा यह जो एक्जाम होगी जानते हैं कि यूपी पुलिस का जो इसमें क्वेस्टन होते हैं कि 150 एक सो पचाज कोश्टन क्यतने गंते का समय रहता है तो हावर्स का समय रहता है यह 150 फार में कैसे कैसे पुर्षेक कुर्ष न कुछता मैं बंब्बात कर रहा हूं तो 150 क्वेस्टन में होता है आप तीस्ट वेस्टेन किसे होंगे हिंदी से किसी होगा हिंदी से 30 इस्ट does और टीस्ट वेस्ट लिए रिजनींग से किसे ओग इस और अटीस क्वेस्टन मैस से होगा मैठ मैठ लुट्ञ से अच्छा अर्ड तक का मैठ पूषता है इससे ऊपर कर नहीं होता है उस कुछ मेंसुरेशन जो होते हैं वह दुछार क्वेश्चन छोड़नी के लिए आते हैं कि आप छोड़िए आगे बढ़िए उसमें पासिये मत और जो एक और बचा तो हिंदी रिजिनिंग मैथ और एक बनता है जीके या जीएस तो यह क्वेश्चन आते हैं करीब 37 या 38 तो मै और मैं इसका कटा भी बताद रहाओ कि लगभग इतना रहेगा तो जो जनरल की होते हैं जो जनरल कटेगरी को होंगे उनके मेरिट जाते हैं वह लगभग कितने जाएंगे 100 से 105 क्वेस्चन जो OBC को होंगे जो OBC से 95 और जो यस्टी होंगे 20 काष्टी के लोग इनका मेरिक जाएगा करीब 80-80 80-80 और जो यश्टी होंगे इनका तो जाता है 70-75 तो यह तर्गेट आपको अगर पास करना है मैंने बता जनरल का कितना जाएगा 100-105 इन्हीं 95-100 भी मान लो और सफर में धूप तो होगी जो चल सको तो चलो सफर में धूप तो होगी जो चल सको तो चलो और भी है भीड में तुम भी निकल सको तो चलो किसी के वास्ते राहे कहां बदलती है मुझे गिरा के तुम निकल सको तो चलो लोग हैं अगर आप निकल सको तो चलो इस भीड में तो इस भीड में आपको निकलना है आगे तो समय से लग जाइए और मैं कल से इस पर जीके का त्यारी शुरू कर दूंगा जो जीएस मैंने काया अगर आप रेशियों चलते 38 हिंदी के आएंगे अगर इन में से अपने रेश्यू बना के चला है करीब 33-34 क्वेस्टन क्योंकि हिंदी हो सकता है मैं ही पढ़ा हूं तो हिंदी मैं पढ़ाता हूं तो भी रेश्यू ठीक रहेगा और रिजनिंग यह भी आपको इसी कंप्लीट करा जाएगा और जो बंदा सच में अगर मंद से लगा रहेगा वह अराम से अगर जनरल केटिगरी का तो सो एक सुपाइस उसको लाना कठीन है लेकिन अभी से लग जाए गता हूं और जो ओबीसी का है वह 95 लाना कोनों कठीन नहीं है लेकिन मंद से लगना होगा क्योंकि माइनस मार्किंग रह सही बहला कात लिया जाएगा मतलब कि टोटल तो हर एक 202 नमर का तो कुल टोटल 300 नमर का यह क्या होगा पेपर होगा कुल टोटल 300 नमर का तो इमें से क्वेस्चन मैंने बताया तो उसी का दूगना कर लो कि 95 में मतलब 1808 का 120 के मिर्ट बनेगा दो 190 से 200 के बीच में जैनरल क सब्सक्राइब सब्सक्राइब करना तो सभी के लिए इजी पड़ेगा सभी के लिए पड़ेगा और यह मैत मैं थोड़ा सब कच्छा तक के लेवल का वही रेशियो प्रपोर्शन अनुपास अमानुपाद यह होता है तो इसमें ज्यादे तफ वाली बात नहीं है और कर देंगे तरीक से लिकिन लग जाए अभी से अभी से अभी सिदम मूड बना लीजिए कि नहीं को इस बार यूपी पुलिस निकालना है क्योंकि जानते हो यूपी पुलिस निकालने के बाद तो दहज भी बढ़ी जाता है सभी का तो वही मान के चलिए जैसा भी सोची कर दो दो कर दो कर दो दो कि जाता है